Hi friends, welcome back to our channel. मैं हूँ श्वेता सिंह और आज मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी मक्के के आटे से बनी ये रेसिपी, जो कि बहुत ही आसान है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। इसे आप स्नैक्स के रूप में बना सकते हैं और ये आप देख सकते हैं कि ये देखने में कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है और वाकई में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू लिया था, उसे अच्छे से बॉईल कर लिया है, फिर मैश किया है। और ये है उबली हुई मटर, जिसे मैंने थोड़ा सा दरदरा पीस लिया है। साथ में मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ ग्रेट किया हुआ गाजर और एक बड़ी प्याज को बारीक चॉप करके डालेंगे। उसके बाद मैंने हरा लहसुन, हरी मिर्च और अदरक लिया था, उसे भी ऐसे कूट लिया है, वो डालेंगे एक बड़ा चम्मच। साथ में धनिया और पुदीना को भी मैंने एक साथ में काट के डाल दिया है। अब डालेंगे एक छोटा चम्मच गरम मसाला, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। उसके बाद इसमें जाएगा चार चम्मच के लगभग बेसन और बेसन डालने के बाद हम इसमें डालेंगे मक्के का आटा। तो यहाँ पे चार बड़े चम्मच मक्के का आटा भी मैंने लिया है। मक्के का आटा डालेंगे, उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स, इसमें आप अपने पसंद की और भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं जो पसंद करती हूँ या बच्चे जो खाना पसंद करते हैं वो डाला है। अब मैं इसमें डाल दी हूँ एक चम्मच चाट मसाला, होममेड चाट मसाला। उसके बाद आधा नींबू का रस और आटा थोड़ा सा और मैंने दो चम्मच के लगभग मक्के का आटा वापस से इसमें ऐड कर दिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट डो की जैसा ये तैयार हो चुका है। तो अब हम फटाफट से इसको शेप देंगे। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा हाथ में ऑयल लगाई हूँ और इसे एक टिक्की के शेप में बना लेती हूँ। आपको जो भी शेप पसंद हो उस तरीके से आप इसे बना सकते हैं। और उसके बाद इसे हमें तलना होगा। तो फटाफट से मैं बना लेती हूँ। और फ्रेंड्स, एक बार फिर से मैं आपको बताना चाहूँगी कि इसमें आप और भी वेजिटेबल अपने पसंद के ऐड कर सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। बनाना इसे बहुत ही आसान है। तो चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने ऑयल पहले ही गर्म कर लिया था और अब हम इसमें डाल देंगे। ऑयल हमारा काफ़ी अच्छा गर्म है, तो अभी गैस की जो फ्लेम है उसे मैं लो पे कर दी हूँ और इसे हमें काफ़ी अच्छे से तलना है। और मक्के के आटे से बनी ये रेसिपी ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार इसे ट्राई ज़रूर करिएगा, आप सबको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और कभी-कभी होता है ना, अचानक से घर में कोई आ जाता है तो आप कुछ अलग उसे बना के खिलाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं और चाय के साथ में आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही कम टाइम में बनने वाली बहुत ही ज़्यादा टेस्टी snacks recipe है, इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे मैं धीमी आंच पे काफ़ी अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुका है, तो अब हम इसे निकाल लेंगे और उसके बाद इसे गर्मा गर्म सर्व करना है।
और अभी ठंड के टाइम में ना इस रेसिपी को ज़रूर बनाइए और अपने फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिए। तो फ़िलहाल यहाँ पे मैं इसे धनिया और पुदीने की चटनी के साथ में सर्व की हूँ। इस रेसिपी को प्लीज़ ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको अच्छी लगेगी तो इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स ज़रूर करिएगा। और आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। होप आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। Bye bye and take care. Thanks for watching.